drishti PCS के daily pcs gk प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था किस महासागरीय धारा को कुरिल ठंडी धारा भी कहा जाता है। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए ओयाशिवो धारा, ऑप्शन बी कैलिफोर्निया की धारा, ऑप्शन सी क्यूरोशियो धारा या फिर ऑप्शन डी दक्षिणी विषुवत रेखीय धारा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए ओयाशिवो धारा। आप में से कई लोगों ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। चलिए बाकी की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। ओयाशिवो महासागरीय धारा को कुरिल ठंडी धारा कहा जाता है, जो प्रशांत महासागर की एक धारा है। ये धारा बैरिंग जल डमरू मध्य से होकर दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है, जिसके द्वारा आर्कटिक सागर का ठंडा जल प्रशांत महासागर में लाया जाता है। इस धारा की तुलना अटलांटिक महासागर की लैब्राडोर धारा से की जाती है। जिस स्थान पर ओयाशिवो धारा क्यूरोशियो धारा से मिलती है, वहां पर कोहरा छाया रहता है, जो जलयानों के लिए क्षतिकारक होता है। अतः विकल्प ए सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प ए ओयाशिवो धारा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में भारत के विदेश मंत्री ने किस देश में तुलसी घाट बहाली परियोजना का शुभारंभ किया है? आपके ऑप्शन है केन्या, युगांडा, श्रीलंका या फिर भूटान। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी युगांडा। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने युगांडा के लिए अपनी तीन दिवसीय यात्रा की है। इस दौरान उन्होंने युगांडा के राष्ट्रपति यावेरी के मुसेवेनी से मुलाकात कर उन्हें गुटनिरपेक्ष आंदोलन यानी एनएएम की अध्यक्षता ग्रहण करने पर बधाई दी। इसके अलावा मंत्री ने युगांडा के कंपाला में वाराणसी की तुलसी घाट जीर्णोद्धार परियोजना का भी शुभारंभ किया। ये overseas friend of BJP Uganda यानी यूएफ बीजेपी युगांडा इनिशिएटिव की एक पहल है। तुलसी घाट उत्तर प्रदेश के वाराणसी में है और वाराणसी के घाटों में से एक तथा महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल भी है। इसका नाम संत कवि तुलसीदास के नाम पर रखा गया है। गौरतलब है कि भारत की अध्यक्षता के तहत 2023 में वाराणसी में कई जी ट्वेंटी बैठकों का आयोजन किया जाना है। गौरतलब है कि युगांडा को 2022 से 2025 तक की अवधि के लिए अफ्रीका की ओर से गुटनिरपेक्ष आंदोलन की अध्यक्षता करने के लिए समर्थन दिया गया था। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी युगांडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंत्रालय द्वारा युवा लेखक सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? आपके ऑप्शन है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय या फिर शिक्षा मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय एससीओ शिखर सम्मेलन 2022-23 के अवसर पर युवा लेखक सम्मेलन का आयोजन करेगा। इसका आयोजन नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया के साथ मिलकर किया जाएगा। नेशनल बुक ट्रस्ट शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक स्वायत्त संगठन है। सम्मेलन का विषय एससीओ सदस्य देशों के बीच सभ्यतागत संवाद है, जिसमें इतिहास एवं दर्शन, अर्थव्यवस्था, धर्म, संस्कृति, साहित्य और विज्ञान एवं चिकित्सा जैसे उपविषयों के साथ युवा विद्वानों का दृष्टिकोण शामिल है।
शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ की स्थापना एक अंतर सरकारी संगठन के रूप में 15 जून 2001 को शंघाई में हुई थी। वर्तमान में एससीओ के आठ सदस्य देश हैं, जिनमें शामिल है भारत, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौसेना के प्रथम भारतीय चीफ कौन थे? आपके ऑप्शन है R D Katari, sir Edward Parry, D N Mukherjee या फिर एस एच कार्लिल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, आर डी कटारी। चलिए इस प्रश्न देखते हैं। भारतीय नौसेना का नौसेना उड्डयन उद्योग आउटरीच कार्यक्रम 11 अप्रैल 2023 को कोलकाता में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य नवोन्मेषण, एकीकरण, स्वदेशीकरण के लिए अनुकूल एक इकोसिस्टम को बढ़ावा देना था, जिसमें कोलकाता और उसके आसपास प्रचालन कर रहे 100 से अधिक उद्योग साझेदारों की सक्रिय सहभागिता देखी गई। आपको बता दें कि सोलह सौ अड़सठ में ईस्ट इंडिया कंपनी की समुद्री सेना का नाम बम्बई मरीन कर दिया गया था। 1830 में बम्बई मरीन को हर मैजेस्टी इंडियन नेवी का नाम दिया गया। अठारह में इसे रॉयल इंडियन मरीन कहा जाने लगा। इस वक्त तक इसमें 50 से अधिक जहाज़ शामिल थे। रॉयल इंडियन मरीन को उन्नीस सौ चौंतीस में रॉयल इंडियन नेवी बना दिया गया। 22 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को वाइस एडमिरल आर डी कटारी ने नौसेना के पहले भारतीय चीफ के रूप में पद ग्रहण किया था। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, यानी आर डी कटारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने khalsa panth की स्थापना की थी? आपके ऑप्शन है गुरु नानक देव, गुरु रामदास, गुरु गोविंद सिंह या फिर गुरु तेग बहादुर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, गुरु गोविंद सिंह। खालसा परंपरा की शुरुआत 1699 में सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने की थी। खालसा का स्थापना दिवस सिखों द्वारा वैशाखी के त्योहार के दौरान मनाया जाता है। मैकलॉड के अनुसार खालसा अरबी या फारसी शब्द खालिसा से लिया गया है, जिसका अर्थ है शुद्ध होना, स्पष्ट होना या से मुक्त होना। गुरु तेग बहादुर सिख धर्म के नौवें गुरु थे। प्रमुख सिख गुरु ग्रंथ आदि ग्रंथ है, जिसे आमतौर पर गुरु ग्रंथ साहिब कहा जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली semi high speed regional rapid rail transit system यानी आरआरटीएस का नाम क्या रखा जाएगा? आपके ऑप्शन है रैपिडेक्स, स्पीडेक्स, तेज एक्सप्रेस या फिर ट्रांजिट रेल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, रैपिडेक्स। देश की पहली semi high speed regional rapid rail transit system यानी आरआरटीएस का नाम रैपिडेक्स होगा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रीय परिवहन निगम यानी एनसीआरटीसी ने यह नाम दिया है। रैपिडेक्स में रैपिड का अर्थ गति या प्रगति से लिया गया है, जबकि अंतिम अक्षर एक्स से आशय अगली पीढ़ी यानी नए युग से है, जो यूथ, आशावाद और ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करता है। अब तक इस प्रोजेक्ट को regional rapid rail transit system बोला जा रहा था। यह रैपिड रेल ट्रांजिट सर्विसेज यानी आरआरटीएस गलियारा बयासी किलोमीटर लंबा होगा। रैपिडेक्स में ट्रेनों की अधिकतम रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। यह औसतन 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। बता दें कि एनसीआरटीसी द्वारा 2025 तक पूरे दिल्ली गाजियाबाद मेरठ कॉरिडोर को जनता के लिए चालू करने का लक्ष्य रखा गया है।
इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, रैपिडेक्स। अगला प्रश्न है, भारत का पहला रिट्स और इनविट्स इंडेक्स किसने लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है बीएसई, एनएसई, नीति आयोग या फिर कंपनी कार्य मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प B, NSE. National stock exchange यानी एनएसई की इकाई एनएसई इंडेक्स लिमिटेड ने देश का पहला रियल एस्टेट निवेश ट्रस्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर निवेश ट्रस्ट सूचकांक निफ्टी रिट और इनविट सूचकांक लॉन्च किया है। इस सूचकांक का उद्देश्य एक्सचेंज पर सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध और कारोबार करने वाले रिट और इनविट के प्रदर्शन को ट्रैक करना है। रिट्स रियल एस्टेट एस्टेट्स में निवेश का टूल है, जबकि इनविट्स इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करने के टूल होते हैं। रीट रियल एस्टेट परियोजनाओं में निवेश करते हैं, जबकि इनविट लंबी अवधि वाली बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में निवेश करते हैं। ये एक तरह से ट्रस्ट होते हैं जिनके जरिए निवेशक अलग अलग तरह के नियमित तौर पर इनकम देने वाले या कमाई कराने वाले रियल एस्टेट या इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्ट्रूमेंट में निवेश करते हैं। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, एनएसई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद की स्थापना कब की गई थी? आपके ऑप्शन है 1948, 1950, उन्नीस सौ सत्तावन या फिर उन्नीस सौ बासठ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, 1950। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद यानी आईसीसीआर ने द लैंग्वेज फ्रेंडशिप ब्रिज नामक एक परियोजना की परिकल्पना की है, जिसका उद्देश्य उन पड़ोसी देशों में सांस्कृतिक पदचिन्ह का विस्तार करना है जिनके साथ भारत के ऐतिहासिक संबंध हैं। इस परियोजना का उद्देश्य भारत को अपने महाकाव्यों और शास्त्रीय के साथ साथ समकालीन साहित्य का इन भाषाओं में अनुवाद करने में सक्षम बनाना है ताकि दोनों देशों के लोग उन्हें पढ़ सकें। चलिए जानते हैं भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद यानी आईसीसीआर के बारे में। ये विदेश मंत्रालय के तहत भारत सरकार का एक स्वायत्त संगठन है। यह अन्य देशों के साथ सांस्कृतिक आदान प्रदान के माध्यम से सांस्कृतिक व्यवहार को बढ़ावा देता है। इसकी स्थापना वर्ष 1950 में भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद ने की थी। इसका उद्देश्य भारत के बाहरी सांस्कृतिक संबंधों से संबंधित नीतियों और कार्यक्रमों के निर्माण और कार्यान्वयन में सक्रिय रूप से भाग लेना है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, laser interferometer gravitational wave observatory यानी लीगो की स्थापना किस राज्य में की जाएगी? आपके ऑप्शन है राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर महाराष्ट्र। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, महाराष्ट्र। हाल ही में सरकार ने सात वर्ष की सैद्धांतिक मंजूरी के बाद laser interferometer gravitational wave observatory यानी लीगो परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी। इसे परमाणु ऊर्जा विभाग और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा अमेरिकी राष्ट्रीय विज्ञान प्रतिष्ठान तथा कई अन्य राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थानों के साथ मिलकर बनाया जाएगा। लेगो इंडिया प्रोजेक्ट की बात करें तो इस परियोजना का उद्देश्य ब्रह्मांड के गुरुत्वीय तरंगों का पता लगाना है। इसके वर्ष 2030 से शुरू होने की उम्मीद है। ये मुंबई से लगभग 450 किलोमीटर पूर्व में महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में स्थित होगी। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस घटना के बाद कैसरे हिंद की उपाधि त्याग दी थी? आपके ऑप्शन है चौरी चौरा कांड, नमक सत्याग्रह, जलियांवाला कांड या फिर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, जलियांवाला कांड। तेरह अप्रैल को jaliya wala bag हत्याकांड या नरसंहार का स्मृति दिवस है। यहीं पर तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अंग्रेजों ने हजारों निहत्थे भारतीय पुरुषों, महिलाओं व बच्चों पर जमकर गोलियां बरसाई थी। इसमें करीब एक हजार भारतीयों की जान चली गई थी। इस घटना को आदेश देने वाला अंग्रेज अधिकारी तत्कालीन ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर था। महात्मा गांधी ने इस घटना के बाद अपना कैसरे हिंद पुरस्कार लौटा दिया, जो ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें दक्षिण अफ्रीका में बोअर युद्ध के दौरान उनकी सेवाओं के लिए दिया गया था। बंगाली कवि और नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। उन्नीस सौ उन्नीस में इस नरसंहार की जांच के लिए एक समिति गठित की गई, जिसे बाद में हंटर आयोग के रूप में जाना गया। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, jaliya wala bag हत्याकांड। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। उत्तर प्रदेश राज्य में चमड़ा उद्योग के लिए कौन-कौन से केंद्र प्रसिद्ध हैं? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए आगरा एवं लखनऊ, ऑप्शन बी कानपुर एवं आगरा, ऑप्शन सी मेरठ एवं अलीगढ़ या फिर ऑप्शन डी मिर्जापुर एवं कानपुर। तो फिर इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवालों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।